स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। Mazagon Dock shipbuilders limited में एट्थ पास, टेंथ पास और आईटीआई पास तीनों के लिए ग्रुप ए बी सी तीन ग्रुप में आप कह सकते हैं वैकेंसी आई हुई है। तो अगर आप भी एलिजिबल हैं इसमें, एंड ये अप्रेंटिसशिप मेरे अकॉर्डिंग ये रेलवे से भी अच्छी अप्रेंटिसशिप होती है। इससे अगर आप अप्रेंटिसशिप कर लेते हैं तो आप मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स में या कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड में या नेवी की कुछ वैकेंसी जाती हैं उनमें आपको हंड्रेड परसेंट वेटेज मिलता है अगर आप अप्रेंटिसशिप किए रहते हैं तो। और उस वेटेज की वजह से आप यहाँ पे आसानी से परमानेंट जॉब में सेलेक्ट हो सकते हैं क्योंकि इसमें वैकेंसी आती रहती है। तो यहाँ पे एक बार फिर से आपको जस्ट हम वैकेंसी का नोटिस दिखा देते हैं, उसके बाद ऑनलाइन फॉर्म आप अपने ही मोबाइल फ़ोन से कैसे फिलअप कर सकते हैं वो कंप्लीट वीडियो हम लोग आगे देखेंगे। बट इससे पहले एक बार आप जस्ट नोटिस देख लीजिए। देखिए ये है आपका यहाँ पे ग्रुप वाइज वैकेंसी है, ये है ग्रुप ए। इसमें आप देख सकते हैं ग्रुप ए मतलब क्या है, दसवीं कक्षा पास अगर आप हैं तो आप इतने ट्रेड में अप्रेंटिसशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपकी अप्रेंटिसशिप दो साल की होगी, ठीक है। यहाँ पे तीन हज़ार, छः हज़ार एंड छाछठ सौ आपको इस अकॉर्डिंग आपको मिलेगा। पहले तीन महीने तीन हज़ार मिलेगा। ग्रुप बी आपका जो है वो है आईटीआई पास के लिए। इसमें अगर आप आईटीआई पास आउट हैं, इतने ट्रेड हैं यहाँ पे, फिटर है, electrician, ICTSM, electronic mechanic, plumber, welder, COPA and carpenter, तो आपकी एक साल की अप्रेंटिसशिप होगी। इसके साथ साथ अगर बात करें ग्रुप सी की, तो इसमें आठवीं कक्षा पास अगर आप हैं तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं rigger and welder gas and electric पे में। अब यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट कहेंगे सर हमारा ट्रेड नहीं है। देखिए अगर आपका ट्रेड नहीं, आपने आईटीआई किया उसके बाद भी आप अप्रेंटिस करना चाहते हैं तो आप चाहें तो टेंथ पास पे अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं। आप आईटीआई के भी इक्विवेलेंट हो जाएंगे, ठीक है, जिस भी ट्रेड से आप करेंगे। मान लीजिए आपने सपोज करिए ऐसे ट्रेड से आईटीआई की है, मान लीजिए स्टेनो से की है, यहाँ पे है ही नहीं स्टेनो की वैकेंसी, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर दीजिए टेंथ पास से। एंड इलेक्ट्रीशियन से आप दो साल की अप्रेंटिसशिप कर लीजिए, आप आईटीआई की भी इक्विवेलेंट हो जाएंगे, यहाँ पे वैकेंसी की भी इक्विवेलेंट हो जाएंगे। अब आइए चलते हैं, देखेंगे फॉर्म कैसे फिलअप करना है। आगे बढ़ेंगे उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी हिट कीजिएगा। एंड हमारा एक टेलीग्राम चैनल है tech study iti, आप चाहें तो वहाँ भी जुड़ सकते हैं, वहाँ पे भी हम सारी अपडेट आपके साथ शेयर करते रहते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, चलेंगे कैरियर सेक्शन में। जैसे आप यहाँ ऑफिशियल वेबसाइट पे कैरियर सेक्शन में आएंगे, यहाँ आपको कई चीज़ें मिलेंगी, कैरियर, अप्रेंटिस, ऑनलाइन रिक्रूटमेंट, ठीक है। तो आपको किस पे क्लिक करना है अप्लाई करने के लिए, ऑनलाइन रिक्रूटमेंट पे क्लिक करना है। ये डायरेक्ट लिंक हम आपको दे देंगे। यहाँ पे आपको अप्रेंटिसेस पे क्लिक करना है। जैसे आप आएंगे कुछ इस तरह का पेज आपके सामने ओपन होगा। अब इसमें अगर आपने पहले से अकाउंट बनाया है तो आप उससे लॉगिन कर सकते हैं। अदर यहाँ पे यूज़र नेम पासवर्ड डाल के, नहीं बनाया तो यहाँ पे क्लिक करके आपको क्या करना है, नया अकाउंट क्रिएट करना है। क्लिक कर लेते हैं। देखिए अब यहाँ पे नया अकाउंट, अब यहाँ पे आपको पंजीकरण करना है। सबसे पहले आपको क्या एंटर करना है, देखिए यहाँ पहले आपसे पूछ रहा है सैल्यूटेशन, इस पर क्या क्लिक करेंगे, आएगा। देखिए आप क्या लगाते हैं नाम के आगे, मिस्टर, देन आपको अपना नाम लिखना है, ठीक है, first name, middle name, last name. आप लोग चेक करके एकदम एक्यूरेट लिखिएगा। बहुत बार आप लोग गलत सबमिट कर देते हैं, फिर आपका कमेंट आता है सर सबमिट हो गया, हमें समझ नहीं आता इतने सारे स्टेज हैं, आप सबमिट करने के बाद ही आपको क्यों दिखता है आपने उसको गलत लिखा है। तो आप लोग उसको सही से लिखिएगा, दो बार मिलान कर लिया करिए, क्योंकि आप फॉर्म भर रहे हैं, दोबारा फॉर्म भरना फिर मुश्किल होता है सेम डिटेल के साथ। जेंडर सेलेक्ट करेंगे, प्राइमरी ईमेल डालेंगे, अल्टरनेट ईमेल डालेंगे, मोबाइल नंबर डालेंगे, अल्टरनेट मोबाइल नंबर भी डाल सकते हैं। फिजिकली हैंडीकैप्ड अगर हैं तभी यस कीजिएगा, अदरवाइज़ नो करिएगा, नहीं तो आप पूरा अपना बेकार कर देंगे फॉर्म। एंटर कर लेते हैं इतनी डिटेल। तो यहाँ सारी डिटेल हमने एंटर कर दी है। अभी हम यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे। जैसे आप सबमिट करेंगे आपके पास एक इस तरह का मैसेज आएगा, registration successful, validation link is sent to your registered email ID. अब आपको अपनी ईमेल आईडी ओपन करनी पड़ेगी। देखिए कुछ इस तरह का मेल आएगा, यहाँ पे आपको क्लिक करके जस्ट अपनी ईमेल को वैलिडेट करना रहेगा। जैसे आप सबमिट करेंगे यहाँ पे आपका एक आईडी, ठीक है, और एक आपका पासवर्ड आपको मिल जाएगा। इसी आईडी पासवर्ड से आपको लॉगिन करना है। पासवर्ड हमने हाइड कर रखा है, आपका एक आईडी पासवर्ड यहाँ पे ऐसे शो होगा, ठीक है। आगे देन आप क्या करेंगे, यहाँ आप नीचे click here to apply for a job पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हमने आईडी, पासवर्ड और ये जो आपका कोड है इसको एंटर कर लिया है। इसके बाद आपको क्या करना है, लॉगिन पे क्लिक करना है। अब इसमें जैसे आप आएंगे आपकी यूजर नेम, आपका यहाँ पे यूजर आईडी मिल चुकी, पासवर्ड आपको मिला ही था। यहाँ देखिए अप्रेंटिसशिप की तीन पोस्ट आपको दिखेंगे, ग्रुप सी जो कि आपका rigger and welder eighth pass का है, ठीक है। देन ग्रुप बी जो कि आपका टेंथ पास के लिए है, सॉरी आईटीआई पास के लिए है, एंड ग्रुप ए जो कि आपका टेंथ पास के लिए है, ठीक है। ये है टेंथ पास के लिए, ये है आईटीआई पास आउट के लिए, ये है एट्थ पास के लिए। जिसमें आपको अप्लाई करना हो उस पर आपको क्लिक करके आगे आपको अप्लाई करना है, ठीक है। सपोज करिए हम यहाँ पे आईटीआई पास आउट पे क्लिक करते हैं एंड आईटीआई पास आउट में अप्लाई करते हैं। व्यू एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे आएगा। देखिए इसमें क्या मांगा गया है, आईटीआई जनरल है तो 50% से पास होना चाहिए, ओबीसी 50, ओबीसी एनसीएल 50, एससी 35, एसटी 35, ईडब्ल्यूएस पीडब्ल्यूडी 50 50, ठीक है। ट्रेड क्या क्या है अवेलेबल देख लीजिए। इतने ट्रेड में अगर आप पास आउट हैं, ठीक है, तभी कर सकते हैं। COPA, welder, plumber, electrician, ICTSM, fitter, carpenter, electronic mechanic, ठीक है, इतने हैं तब आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एज पर गवर्नमेंट रेट आपको यहाँ पे स्टाइपेंड मिलेगा, ठीक है। ऑन द जॉब ट्रेनिंग आपकी होगी प्रॉपर, आपका जो है 200 दिन का जो है प्रैक्टिकल एंड जो इंस्ट्रक्शन थ्योरी क्लास सब कुछ मिला के आपका यहाँ पे ट्रेनिंग होगा। 21 ईयर्स मैक्सिमम एज है। In case of S C S T O B C आपको 3 इयर्स एंड 5 इयर्स का रिलैक्सेशन मिल जाएगा। यहाँ पे आप क्लिक करके अप्लाई नाउ करेंगे, चाहे तो आप यहाँ से डिटेल्ड एडवर्टाइजमेंट फिर से पढ़ सकते हैं। क्लिक करेंगे अप्लाई नाउ पे। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे एक चीज़ आएगी, इसको आपको एक्सेप्ट करके फिर आगे बढ़ना होगा। इस पर क्लिक करना है, एक्सेप्ट कर लेना है।
एक्सेप्ट कर लिया हमने। अब यहाँ पे कुछ सेक्शन है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन भरनी है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन भरनी है, पेरेंट्स का इन्फो भरना है, फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड करना है, देन आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। इतने स्टेप कंप्लीट करने के बाद आपका फॉर्म जो है हो जाएगा कंप्लीट। पोस्ट है 190। आगे बढ़ेंगे, ठीक है, एंड अप्लाई करते रहेंगे स्टेप बाय स्टेप। यहाँ सबसे पहले देख लीजिए, have you applied earlier for any post, तो आप इसको नो कर दीजिएगा। अगर आपने अप्लाई किया है तो यस करिएगा। नीचे आना है, आपको अपना मैरिटल स्टेटस चूज करना है। देन आपको आपका डोमिसाइल किस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं वो चूज करना है। सपोज करिए यहाँ पे चूज कर लेते हैं। देन आपको टेस्ट सेंटर चूज करना है। अब टेस्ट सेंटर देखिए सिर्फ चार है, मुंबई, पुणे, नागपुर, औरंगाबाद। आप जो रखना चाहें वो यहाँ पे चूज कर सकते हैं, कोई एक ही आप यहाँ चूज कर पाएंगे। डेट ऑफ बर्थ आपकी पहले से आपको मिल जाएगी। रिलीजन आपको यहाँ पे आपका सेलेक्ट कर लेना है, ठीक। देन आपको आपकी यहाँ कैटेगरी सेलेक्ट कर लेनी है, उसके अकॉर्डिंग आप जैसे जनरल I W S select करेंगे, ओ बी सी सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे आपकी सौ रुपये फ़ीस आ जाएगी। इन केस आप एस सी एस टी हैं तो आपका यहाँ पे कोई फ़ीस नहीं लगेगा। इसके बाद अगर आप A F C arm force personnel के चिल्ड्रेन हैं तो यस करिए, अदरवाइज़ नो रखिएगा। एज रिलैक्सेशन इसमें मिल जाता है छः मंथ का। देन है line one, line two, line three, इस तरह से आपका है। यहाँ पे एड्रेस आपको आपका फिलअप कर देना है, फिर आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। एक प्रॉब्लम आप यहाँ फेस करेंगे, एड्रेस आप यहाँ तक अपना कंप्लीट कर लीजिएगा एंड स्टेट में या तो एक ऑप्शन है आपका ऑल ओवर इंडिया का, या आप यहाँ देख सकते हैं एक है एज पर पोस्टिंग का, मतलब ये आपका जस्ट करस्पॉन्डेंस एड्रेस है। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा ना सिस्टम ख़राब है इसमें वेबसाइट में। जैसे आप यूपी चूज करते हैं ना, तो मान लीजिए आपने यूपी जैसे चूज कर लिया, अब यहाँ आप जब सिटी में आएंगे तो आपकी बहुत सारी ऐसी सिटीज़ हैं जो यहाँ शो नहीं करेंगी। जैसे यहाँ देखिए जो छोटे मोटे डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो शो नहीं कर रहे, तो आप कोशिश कर सकते हैं कि आपका जो नियरेस्ट डिस्ट्रिक्ट हो आप वो यहाँ पे सेलेक्ट कर लें। अदरवाइज़ आप यहाँ पे all over India, all over India करके भी आप डाल सकते हैं, क्योंकि सारे काम यहाँ पे ऑनलाइन ही होने हैं। तो वो चीज़ों में आप उतना डाउट में मत जाइएगा, आप लोग फॉर्म फिलअप कर दीजिएगा। एड्रेस जो आपका है ना वो आप इसी में कंप्लीट कर लीजिएगा, यहीं पे आप पिन कोड नीचे डाल दीजिएगा एंड डिस्ट्रिक्ट एंड सब कुछ आप अपना पोस्ट ऑफिस वगैरह यहाँ पे फिल कर लीजिएगा दो लाइन में। पिन कोड आप लोग बस अपना एकदम सही डालिएगा, ठीक है। अब आप नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर्सनल इन्फॉर्मेशन हो गई। अब आपसे एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन मांगेगा। एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन में आपको आपका एजुकेशनल डिटेल जो आईटीआई है उसको आपको यहाँ पे देना है। अगर कोई एडिशनल क्वालिफिकेशन आपके पास है तो दीजिएगा, अदरवाइज इसको ब्लैंक छोड़ दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे आईटीआई का सिर्फ आप डिटेल दीजिए। इंस्टीट्यूट नेम में आप अपने आईटीआई का नाम डालिएगा, ठीक है। जिस साल एडमिशन हुआ, डेट मंथ ईयर ईयर उसका डाल दीजिएगा। किस साल आपने पास किया, कितना नंबर मिला, टोटल नंबर कितना था, परसेंटेज ऑटोमेटिक आएगा। कोर्स का टाइप क्या था, जैसे यहाँ टाइप सेलेक्ट करेंगे आप देखेंगे फुल टाइम कोर्स डालिएगा। क्लास या डिवीजन, फर्स्ट डिवीजन, डिस्टिंक्शन जो आपका हो वो आप डाल दीजिएगा, ठीक है। ट्रेड कौन सा अप्लाई कर रहे हैं आप, तो अपना ट्रेड आप यहाँ पे चूज कर लीजिएगा, ठीक है।
इस तरह से आप जो ट्रेड आपका हो वो आप यहाँ पे चूज़ कर लीजिएगा, जो आपका डिवीज़न हो वो आप चूज़ कर लीजिएगा। जैसे आप यहाँ पे अपनी डिटेल फिल कर लेंगे आईटीआई की पूरी, ठीक है, परसेंटेज ऑटोमेटिक आ गया, आप एलिजिबल भी हैं क्योंकि 50% से ऊपर चाहिए था परसेंटेज। यहाँ पे इसके बाद कुछ और नहीं भरना, आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, should be always greater than obtain mark. अब अगला आपका यहाँ पे आएगा पेरेंट इन्फो, ठीक है। जैसे आप एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सबमिट करेंगे पेरेंट इन्फो आएगा, whether you where your parents employed in Mazagon Dock ship builders, तो यस है तो यस, अदरवाइज आप इसको नो करिएगा। मैक्सिमम स्टूडेंट्स का नो होगा। देन आपको फिर से यहाँ पे नेक्स्ट करना है। अब यहाँ पे आपसे आपकी फ़ोटो जो कि 700 के बी तक का हो सकता है, देन सिग्नेचर जो वो भी 700 के बी तक का हो सकता है। सिर्फ J P G, J P E G, B M P and P N G या जी I F files यहाँ पे अलाउड होगा। ये दोनों चीज़ें आपको अपलोड करनी है। फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड करने के बाद आप फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे अब आएगा अपलोड डॉक्यूमेंट्स, ठीक है। अपलोड जो डॉक्यूमेंट आप करेंगे सारे के सारे पीडीएफ फॉर्मेट में होने चाहिए एंड यहाँ पे भी मैक्सिमम साइज रखी गई है 700 के बी की। तो जो जो आईटीआई का सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है, बर्थ सर्टिफिकेट अपलोड करना है, कास्ट सर्टिफिकेट अगर आपका है तो आपको अपलोड करना है। इनकेस आप जनरल आईडब्ल्यूएस आपको कुछ अपलोड नहीं करना है। यहाँ पे एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट्स अगर आपके पास कुछ हैं तो आप अपलोड कीजिए, अदरवाइज आप इन्हीं दो या तीन डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करके छोड़ दीजिएगा। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद आपको यहाँ फिर से नेक्स्ट पे आ जाना है, नीचे आके नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आप देखेंगे आपका फॉर्म आपका फॉर्म अभी यहाँ पे सबमिट हो चुका है। इस तरह का एक प्रिंट आउट आएगा जिसे आपको प्रिंट करके रख लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका कंप्लीट फॉर्म है, ठीक है। इसे आपको सिंपली यहाँ पे सबमिट पे फाइनल क्लिक करना है। देखिए अभी भी आप चेकआउट कर सकते हैं पूरा फॉर्म थ्रू आउट। अगर कुछ आपको मिस्टेक लगे तो एडिट कर लीजिए, अदरवाइज़ आप क्या करिए यहाँ फाइनल सबमिट कर दीजिए। जैसे आप फाइनल सबमिट करेंगे अब आप इसमें कोई चेंज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। आपका फॉर्म जो है फाइनल सबमिट हो चुका है। अभी भी आप बीच में चाहें यहाँ एडिट प्रोफाइल का ऑप्शन है, आपका कुछ भी अगर नाम मिस्टेक है चेंज कर सकते हैं। यहाँ से आप पासवर्ड चेंज कर सकते हैं अपना, ठीक है। यहाँ अगर आपका कोई जो चालान है वो, तो फीस आपकी कोई है नहीं, यहाँ से आप फ़ीस पे कर सकते हैं अपनी। यहाँ एक कॉन्टैक्ट अस का ऑप्शन आ जाएगा, आप वहाँ पे कॉन्टैक्ट डिटेल आ जाएगी, उनसे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ नंबर वगैरह है। एंड होम पे आप आएंगे तो होम पे आपको आपका एप्लीकेशन स्टेटस दिख जाएगा, ठीक है। ये not payment status not applicable, यहाँ आप क्लिक करके अपना फॉर्म देख सकते हैं, ठीक है। नीचे आप आएंगे पूरा और जो अप्रेंटिसेस हैं अगर उसमें भी आप अप्लाई करना चाहें तो आप इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं अदर, लेकिन इसमें एग्जाम सेम डेट पे होगा तो अप्लाई करने का कोई फ़ायदा आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा, ठीक है। सबमिटेड सक्सेसफुली आप स्टेटस यहाँ देख सकते हैं, इसको आपको प्रिंट आउट करके रख लेना है। उम्मीद करते हैं पूरी वीडियो में आपको अप्लाई करने में अभी कोई परेशानी नहीं आएगी, अपने ही मोबाइल फ़ोन से आप आसानी से अप्लाई कर पाएंगे। कोई और डाउट, कोई भी परेशानी आती है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, वहाँ पे हम आपकी हेल्प करने की कोशिश करेंगे। Thank you very much. Video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर दीजिएगा।